Hey guys, welcome back to my first tutorial of outline. So guys, आज की इस वीडियो में मैं Grid मेथड से आउटलाइन को ड्रॉ करूंगा और साथ ही बताऊंगा कि मैं कौन सा ऐप यूज़ करता हूं Grid मेथड के लिए, क्या-क्या टूल्स हैं जिससे मैं आउटलाइन को ड्रॉ करता हूं। ये सारी बातें आज इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करूंगा। सो बने रहिए हमारे चैनल पर। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें और बने रहिए वीडियो के एंड तक, ताकि आपको यह सारा प्रोसेस समझ में आए कि किस प्रकार Grid मेथड से एक आउटलाइन को ड्रॉ किया जाता है, जिससे एक रियलिस्टिक ड्राइंग को बना सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उस ऐप की, जिस ऐप को मैं अपने Grid मेथड में यूज़ करता हूँ Grid बनाने के लिए। तो आप मोबाइल की स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वो नाम के ऐप है। तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लेना। तो इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ दो ऑप्शन दिए होते हैं, ओरिएंटेशन और पेपर साइज़, दो ऑप्शन दिए होते हैं। तो हमें ओरिएंटेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर भी हमें दो ऑप्शन दिए होते हैं, वर्टिकल का और ओरिजेंटल का। तो यहाँ पर हमें वर्टिकल ही रहने देना है। एंड अब पेपर साइज़ कि हमें कौन से साइज़ पर ड्राइंग करना है, ए थ्री पर, ए फोर पर। तो यहाँ पर वही पेपर साइज़ जिस पर आपको ड्राइंग बनानी है। अगर पेपर ए थ्री साइज़ का है तो आप यहाँ पर ए थ्री साइज़ को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ए फोर साइज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड अब हमें उस फ़ोटो को सिलेक्ट करना है जिसकी हमें ड्राइंग बनानी है। तो उसको सिलेक्ट करने के लिए हम ओपन पर क्लिक करेंगे। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गैलरी पर क्लिक करेंगे और, और यहाँ से हमें वो फ़ोटो सिलेक्ट करनी है जिसकी हमें आउटलाइन ड्रॉ करनी है। तो हम फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। एंड अब हमें क्रॉप का ऑप्शन दिया होगा, तो यहाँ पर फ़ोटो को क्रॉप करना होता है। तो, तो आपको जितनी फ़ोटो को ड्रॉ करना है आप उतनी फ़ोटो क्रॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्रॉप कर ली। क्रॉप करने के बाद यहाँ पर ऊपर दो ऑप्शन दिए होते हैं, पहला है शो लेवल का एंड दूसरा ऑप्शन है शो ग्रेड का। तो सबसे पहले हम तो सबसे पहले हम शो ग्रेड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बॉक्सेस बन जाते हैं, यानी कि हमारी ड्राइंग ग्रेड हो जाती है। अब हम दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर बॉक्सेस में नंबरिंग बन जाती है वन टू थ्री, यानी कि इससे हमें पता लग जाता है कि कौन से बॉक्सेस में हमें क्या ड्रॉ करना है। एंड अब चलते हैं इधर सेटिंग की तरफ। तो यहाँ पर हमारे कुछ ऑप्शन काम के हैं। पहला है साइज़ वन सेल, तो यहाँ पर मैं ट्वेंटी एम ई यूज़ करता हूँ। आप चाहें तो ट्वेंटी फाइव एम एम यूज कर सकते हैं। तो मैं तो यहाँ ट्वेंटी एम एम ही यूज़ करता हूँ, तो इसे ओके करते हैं। एंड दूसरा ऑप्शन है ग्रेड कलर, तो ग्रेड कलर पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ से हम कलर को चूज़ करते हैं कि हमें कौन सी कलर की ग्रेड करनी है। तो यहाँ पर तो मैं रेड यूज़ करता हूँ, तो रेड ही को रहने देते हैं। एंड अब चलते हैं थर्ड ऑप्शन पर, स्ट्रोक, तो इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर वन है, तो यहाँ पर हम पता लगाते हैं कि ग्रेड मोटी है या पतली। तो यहाँ पर मैंने टू पर क्लिक किया तो हमारी ग्रेड मोटी हो गई है, तो मैं इसे बनी रहने देता हूँ। एंड अब हम थर्ड ऑप्शन पर चलते हैं। ये थर्ड ऑप्शन सेव का है, इस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारी इमेज गैलरी में सेव हो जाती है। ये सारा प्रोसेस था इस ऐप का। अब हम चलते हैं अपनी आउटलाइन की तरफ और आउटलाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। अब हमें अपनी स्केल में ट्वेंटी एम एम को सिलेक्ट करना है, ट्वेंटी एम एम ही बॉक्सेस बनाने हैं। तो हम ट्वेंटी एम एम की नाप के बॉक्सेस को बना लेते हैं, जैसा कि हमारी ग्रेड में है। अब जैसा कि हमारे ग्रेड में नंबरिंग है, वैसे ही हमें इन बॉक्सेस में नंबरिंग को प्रोवाइड करना है। तो हम नंबरिंग को बॉक्सेस के अंदर डालते हैं।
आप लोग देख सकते हैं हमारी नंबरिंग पड़ चुकी है। इसमें 50 एंड इसमें 11 नंबरिंग है, वही हमारे रेफरेंस में है 15 एंड 11। इससे हमें पता लग जाता है कि हमारी ग्रिड क्लियर हुई है, सही हुई है। तो फोटोग्राफ को ऑब्ज़र्व करके हम तो अब हम सबसे पहले आईज से स्टार्ट करते हैं, आई को बनाना स्टार्ट करते हैं। आपको यह ऑब्ज़र्व करना है कि कौन से बॉक्स में क्या ड्रॉ करना है, वहीं से आप स्टार्ट करें। तो हम आइज़ को बनाना स्टार्ट करते हैं। मैं hb pencil से बना रहा हूँ, आउटलाइन को ड्रॉ कर रहा हूँ। हल्के हल्के हाथों से हमें रेफरेंस को देखकर वही बॉक्स में ड्रॉ करना है जिस बॉक्स में रेफरेंस है। तो हमें हल्के हल्के हाथों से ड्रॉ करना है। आपको यह ध्यान रखना है कि जिस बॉक्स में है हमें उसी बॉक्स में ड्रॉ करना है। अगर आप किसी और बॉक्स में ड्रॉ कर देते हैं तो आपकी पूरी आउटलाइन गड़बड़ हो जाएगी। तो यह नहीं करना है, आपको ध्यान रखना है कि जिस बॉक्स में ड्रॉ है हमें उसी बॉक्स में आउटलाइन को ड्रॉ करना है। हमें हल्के हल्के हाथों से बनाना है बॉक्सेस को देखकर कि वे किस बॉक्स में क्या चीज़ ड्रॉ है। तो मैं हेयर को बना रहा हूँ, हल्के हल्के हाथों से बनाना है। आपको ज़्यादा टाइट पेंसिल पकड़ने की ज़रूरत नहीं है।
आउटलाइन में ज़्यादा प्रोसेस नहीं होता है, ये ज़्यादा कठिन काम नहीं होता है। बस आपको टाइमिंग का ध्यान रखना होता है कि आउटलाइन में टाइमिंग देना पड़ता है। ये नहीं कि आपने 10 या 15 मिनट में आउटलाइन बना ली है तो बिल्कुल नहीं, ये रेफरेंस की तरह नहीं लगेगी। आपको इसमें टाइम देना पड़ेगा, एक घंटा डेढ़ घंटा तक आपको बनाना पड़ेगा, रेफरेंस को ऑब्ज़र्व करके बनाना पड़ेगा, नहीं तो ये रेफरेंस की तरह सेम लगेगी नहीं आउटलाइन। और जब आउटलाइन सही नहीं होगी तो आपकी ड्राइंग भी सही नहीं बनेगी, इसलिए आप आउटलाइन में ज़्यादा टाइमिंग दें और जितना हो सके उतना रेफरेंस की तरह बनाने की कोशिश करें तो आपकी ड्राइंग भी क्लियर बनेगी। आज के लिए इतना ही guys, and do practice and take care. तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में इसी ड्राइंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।